हेलो दोस्तों welcome back to my channel. मेरा नाम है Sandeep Roy Mandal और आप लोग देख रहे हैं my channel exploring Assam and fishing. Guys आज का video काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैं आज फाइनली अपने aligator gar को रिलीज करने वाला हूँ हमारे मॉन्स्टर backyard fish pond में। जी हाँ दोस्तों, वो साइकिल हो चुका है, ऑलमोस्ट 25 डेज से ज़्यादा हो चुका है और बिल्कुल साइकिल हो चुका है। उसमें मैंने ऑलरेडी ऑस्कर्स, फिर पाकू, उसके बाद शार्क्स रिलीज कर दिए। तो अभी हमारा aligator gar जाना चाहिए वहाँ पे, तो वही मैं आज रिलीज करने वाला हूँ। सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारा aligator gar की कंडीशन क्या है और कितना बड़ा हो चुका है और इसको आज लेके जाने वाला हूँ। और साथ ही में मैंने बहुत से सजेशन पूछे थे लोगों से और बहुत लोगों ने मुझे ये सजेस्ट किया कि आप आराम से रख सकते हो अगर आपका aligator gar जो है ऑस्कर से थोड़ा बड़ा है और प्लस अगर आपका बैकयार्ड पॉन्ड में काफ़ी स्पेस है, स्पेस तो काफ़ी ज़्यादा है, ये टैंक में नहीं जा रहा है, तो होपफुली सब कुछ सही रहेगा। तो चलिए दोस्तों आइए हमारे aligator gar को देख लेते हैं और इस video को शुरू करते हैं।
तो यह है हमारा गार गाइस, देखो कितना बड़ा हो चुका है और इसके अंदर रहकर ही इतना बड़ा हो गया ये। और ये ट्वेंटी डेज़ के बाद का अपडेट है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। मैंने एक शॉर्ट्स भी डाला हुआ था और अभी बहुत लोगों का सवाल रहेगा कि मेरे फिश कहाँ है, तो सारे के सारे फिश यहाँ पे है। I think एक तो शायद गायब हुआ है, मुझे पता नहीं, जैसे आप लोगों ने मुझे बोला था कि शायद ये खा लेगा, लेकिन मैंने इसको सेपरेट लेना अलग खाना खिलाया, जैसे कि प्रॉन्स होते हैं ना बाज़ार से लेकर, ताकि गाइस ये मेरे फिश को ना हर्ट करे। तो river fish तो सारे है, एक दो को छोड़ के। तो चलो पहले तो मैं पानी निकाल लेता हूँ और यहाँ से मैं ले लेता हूँ थोड़ा सा पानी इस बकेट में। I think बिल्कुल हल्का सा पानी लूँगा, ज़्यादा पानी नहीं लूँगा क्योंकि फिर ज़्यादा पानी लूँगा तो कूद जाएगा शायद। तो ये हो गया हमारा। एंड अब मैं एलिगेटर को ऐसे पकड़ने वाला हूँ। वाह यार कितना प्यारा लग रहा है। और इसको मैं नेट में फंसा लिया है। स्लोली स्लोली बिल्कुल गाइस हल्के से मैं करने वाला हूँ, नहीं तो बेचारा डर जाएगा।
मिशन कामयाब गाइस, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम हुआ नहीं और एकदम स्लोली ये आ भी गया, उतना प्रॉब्लम भी नहीं कर रहा था। वाह इसका कलर देखो ना, पूरा ऐसा लग रहा है कि मतलब एकदम अभी तो जाएगा बैकयार्ड में तो और ख़तरनाक हो जाएगा। कितना बड़ा हो गया है सच में। उस दिन तो इस नेट में ही छोटा, काफ़ी छोटा लग रहा था, आज देखो इसका साइज़। ओके ओके भाई ठीक है, जाओ तुम जाओ, तुम्हें छोड़ना है बैकयार्ड में। My goodness, उस दिन तो इस बकेट में ये आधा लग रहा था, आज देखो इसका साइज़ यार सही में। चलो चलते हैं बैकयार्ड में और देखते हैं वहाँ पे जाकर छोड़ते हैं फिर इसको, ठीक है। शांत हो जा भाई। तो फाइनली आ चुका हूँ अपने बैकयार्ड में और ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई है नहीं, आज मैं अकेला ही हूँ, सब कुछ मुझे अकेला ही करना पड़ेगा, सोलो बोलो। एनीवेज aligator gar यहीं पे दिखा दो, एक मिनट रुको। कैसे हो तुम? तुम्हारा एक नया घर आज मिलने वाला है, बहुत ही बड़ा। I think तुम तो फिर छः महीने में पूरा जायंट बन जाओगे यार। अभी देखो ना इसका साइज, ये कितना छोटा, मेरे को विश्वास नहीं हो रहा यार, पंद्रह बीस दिन में इतना बड़ा कैसे हो सकता है। चलो देख लेते हैं कंडीशन इन पॉन्ड्स की पहले। ओके दोस्तों, आप लोग को ओ ऑस्कर्स को देखो, ऑस्कर्स बाहर आ रहे हैं, अरे देख के छुप जाते नीचे। एनीवेज तो आप लोग को पता रहेगा गाइस, मैंने कल एक video दिया था जो दो तीन पहले शूट किया था, जहाँ पे हम लोगों ने काफ़ी सारे फिश छोड़े थे और सारे फिश I think healthy है बिल्कुल। यहाँ पे हम लोगों ने दो शार्क छोड़े थे, वो तो दिख भी नहीं रहे, कहाँ गायब हो गए। एंजल्स दिख रहे हैं यहाँ पे सामने।
ये दोनों एंजल्स देखो, बाकी शार्क वगैरह पता नहीं कहाँ गायब हो गए, अंदर ही रहेंगे, कुछ दिनों के बाद निकलेंगे क्योंकि उनको थोड़ा एडजस्ट होने में टाइम लगता है। होपफुली वो यहाँ पे सर्वाइव कर जाए और काफ़ी बड़े हो जाए। ये देखो ऑस्कर्स को देखो रे भाई, इनसे मुझे डर लगता है एक्चुअली। चलो यहाँ के पॉन्ड में चलते हैं। यहाँ के पॉन्ड में कुछ दिख भी नहीं रहा है। यहाँ पे मैंने एंजल्स वगैरह छोड़े थे, छोटे वाले एंजल्स रहेंगे कभी और आप लोग को अच्छे से दिखा दूंगा मैं। यहाँ पे देखो, ये देखो गप्पीस को देखो, मैंने इन गप्पीस को यहाँ पे छोड़ दिया था। देखो यहाँ पे कम से कम पाँच छः गप्पीस है। ओ क्या कलर्स हुए इनका। और ये पानी आप देख रहे हो पूरा एल्गी वाटर है। आप लोग ये बोलोगे कि चेंज क्यों नहीं कर रहे हो, करूँगा गाइस, इट्स फाइन। अभी ये लोग बहुत खुशी से हैं यहाँ पे। यार नियन गप्पीस की बात ही अलग होती है ना। एंड यहाँ पे मैंने एक एग्जॉटिक गप्पी रखा था ब्रीडिंग के लिए, पता नहीं वो कहाँ है, ढूंढना पड़ेगा मुझे। तो बहुत हेल्दी थी वो, उसको मैंने एक मेल के साथ रखा था, पता नहीं कहाँ अंदर छुपे हुए हैं। ये चलो डिस्टर्ब नहीं करते हैं, बाकी चीज़ दिखा दो आपको। अच्छा एक और डिमांड था, बहुत लोग मुझे बोलते हैं आपके बैकयार्ड में क्या क्या पेड़ है और आपने क्या क्या किया है, तो थोड़ा बहुत आपको दिखा दो क्योंकि मैं कभी इन डिटेल पे नहीं गया हूँ। तो हम इस साइड का थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि यहाँ पे मैंने क्या क्या किया हुआ है और फ्यूचर में क्या करने वाला हूँ। और अभी पहले हम लोग aligator gar को जो है यहाँ पे एक्लिमेट कर देते हैं, उसको रिलीज़ करने से पहले जितना है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से स्टार्ट करता हूँ वहाँ से कि क्या क्या है मेरे बैकयार्ड में। ओके, इसको उठाते हैं यहाँ से। चल जा तो रहा है, पता नहीं, मुझे डर भी बहुत है। कितना बड़ा लग रहा है यहाँ पे, बाप रे, इसको बहुत स्पेस मिलने वाला है यार। यहाँ पे थोड़ा एक्लिमेट हो जाए, मुझे लग रहा है कि यहाँ पे कम से कम इसको पंद्रह बीस मिनट तो चाहिए क्योंकि ये प्लास्टिक का बकेट है तो थोड़ा टाइम तो लेगा ही। बस कूद ना जाए बाहर, क्या करूँ। <laughs> मस्त लग रहा है लेकिन सही में पूरे पॉन्ड में काफ़ी सही दिख रहा है यार। Aligator gar, aligator gar इतना लोगों ने मुझे बोला था और खरीदो खरीदो करके फाइनली मैंने खरीद लिया। मेरे पास हिम्मत नहीं थी खरीदने की, मतलब कि मैं सोचा था कि कहाँ रखूँ, डर रहा था मैं एक्चुअली। पर चलो फाइनली हमारे पास ये पॉन्ड वगैरह है तो ऑब्वियसली ना एक्सपीरियंस तो करना ही चाहिए। क्या ये क्या बकेट डूब रहा है क्या? एनीवेज एक्सपीरियंस तो करना चाहिए और मैं लेकर भी आ चुका। बहुत लोग मुझे बोल रहे थे फ्लोरिडा गार है, हाँ मैंने भी सर्च किया तो मुझे फ्लोरिडा गार ही लगा क्योंकि मैं पहली बार खरीदा हूँ, मुझे उतना आइडिया नहीं है, आप लोग बताना मुझे। ए भाई बकेट डूबना मत, अरे डूबता भी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि गार तो वैसे भी टॉप में ही रहता है ना, तो हम लोग देख भी लेंगे उसको आराम से। हाँ, एक और चीज़ बता रहा था, ये जो आप देख रहे हो ना एक लकड़ी मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, तो ये एक्चुअली यहाँ पे शेल्टर बनाने के लिए जो मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में बताया हुआ है, बट अभी एरवाना छोड़ा नहीं है इसलिए मैं इसको नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पे देखो ये सब हमारा पड़ा हुआ है, इसी से हम लोग बनाने वाले हैं, मैं और पापा मिलकर बनाएंगे बढ़िया सा, ताकि एरवाना को डालकर इसको कवर कर सकें। तो एरवाना तो यार क्या जंप करता है, हमारे घर पे ही इतना जंप कर रहा था। तो एरवाना के लिए तो किसी भी तरीके का रिस्क नहीं ले सकते क्योंकि वो कभी भी कूद सकता है, क्योंकि वो होता ही है वैसा, कूदता ही रहता है। और इतने सारे ऑस्कर वगैरह देखे तो कूद ही जाएगा, है ना। तो दोस्तों रेडी हमारे बैकयार्ड का सैर करने के लिए, चलो करते हैं। दोस्तों ये है हमारा मेन गेट, ओके, और हम लोग यहाँ से अंदर आते हैं एक्चुअली, और ये बड़ा वाला गेट हम लोग बंद ही रखते हैं। और जैसे हम यहाँ से चलते हैं आगे की ओर तो यहाँ पे बहुत सारा फ्लावर का प्लांट्स वगैरह मम्मी लोगों ने बोया हुआ है, देख पा रहे हो, ठीक है, बहुत सारे कुछ कुछ है। यहाँ पे आई थिंक पोमोग्रेनेट का भी देखो पेड़ है, ये देख रहे हो। देन ये कड़ी पत्ता है, एंड ये एक तरीके का फ्लावर है जिसको खाते हैं। एंड देन यहाँ पे आप मिर्चियाँ देख सकते हो, ये देखो वाह यार, आज तो खाना ही पड़ेगा। मस्त लग रहा है ना, कितना प्यारा हुआ है देखो। एंड then यहाँ पे कुछ फूल के प्लांट्स, ये सब ज़्यादा कुछ हमने किया नहीं है फिलहाल तो। और ये सबसे हमारा बेस्ट चीज़ है जो कि है लिच्ची का पेड़। आप लोगों ने पता नहीं देखा है कि नहीं, हमारे यहाँ पे इतने लिच्ची होते हैं, ये एकदम नीचे नीचे तक लिच्ची लटकते रहते हैं, तो इसलिए इस पेड़ को हम लोगों ने बिल्कुल नहीं काटा है। ये बहुत ही सही पेड़ है और इसका जो लिच्ची है ना अल्टीमेट है एकदम। इसका जो बीज है छोटा है और एकदम बड़ा लिच्ची बनता है। मैं आपको दिखाने वाला हूँ, मे बी आप लोग अगर जुड़े हो मेरे साथ तो नेक्स्ट ईयर आप देखना मई में पकता है, तो तब मैं आप लोग को डेफिनेटली इसका एक बढ़िया सा वीडियो बना के दिखाऊंगा। इस लिच्ची के पेड़ के साथ मैंने एक कुछ जुड़ा हुआ है जो कि है, इसके नीचे मुझे एक बनाना है ट्री हाउस, क्योंकि ये स्पेस देखिए अगर मैंने इसको पूरा क्लीन किया, ठीक है, एकदम मस्त। और यहाँ पे अगर मैंने एक ट्री हाउस बनाया, मतलब ऊपर लेकर अच्छे से बनाना पड़ेगा क्योंकि इनके डाल बहुत कमज़ोर होते हैं, तो हम ऊपर तो इनके डाल के सहारा नहीं बना सकते, तो हमें यहाँ से कुछ तो लेके जाना पड़ेगा, लाइक लाइक पिलर्स वगैरह कुछ you know bamboo से, उसके बाद ऊपर बनाना पड़ेगा कुछ इस एरिया पे। ये पूरा खाली एरिया है और इतना शेल्टर यहाँ पे मिलने वाला है गर्मी के दिन में, तो यहाँ इतना मज़ा आने वाला है, मैं आपको क्या बताऊँ। तो ये मैंने शायद पहले भी बताया था कि यहाँ पे मेरा एक कॉन्सेप्ट है, देखते कि कब सक्सेसफुल होता है। तो यहाँ एक ट्री हाउस बनने वाला है। एंड गाइस ट्री हाउस का शौक मुझे बचपन से ही है, तो क्यों ना ट्री हाउस तो मैं बनाऊंगा ही। यहाँ पे कुछ लकड़ी वगैरह रखा हुआ है आग सेकने के लिए। इधर हमने कुछ अभी किया नहीं है, तो इस एरिया को अभी छोड़ते हैं और चलते हैं इधर। और ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे मुझे एक घर बनाना है, तो अभी टाइम है, घर यानी कि रहने के लिए नहीं, बट वो आप लोग को बाद में पता चलेगा, ठीक है। ये पूरा अभी ऐसा बिखरा हुआ है ना, तो इसी जगह पे कुछ हम बनाने वाले हैं, वो हम आपको बाद में बताएंगे, वो सरप्राइज़ है, वो हम नहीं बताना चाहते अभी। यहाँ से काफ़ी सारे पेड़ है, ये देख पा रहे हो आप, कद्दू, कद्दू नहीं क्या है, लौकी, सॉरी लौकी है, बहुत सारे हुए हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लौकी का पेड़ है ये, और भी है। एंड यहाँ पे सनफ्लावर है, ये मैंने बोया था। और यहाँ पे काफ़ी सारे जो है कद्दू के पेड़ है। एंड यहाँ पे कद्दू का पेड़ तो भरा हुआ है, यहाँ पे कद्दू होने भी वाला है। एंड ये थोड़ा सा जो है फ्लावर का प्लांटेशन मैंने किया हुआ था, और ये सारे देखो कितने बढ़िया तरीके से हो रहा है। ये आपको शायद एक दो महीने के बाद ज़्यादा अच्छा लगने वाला है, अभी फ्लावर्स आए नहीं, लेकिन यहाँ पे देखो ये तो यार बीस दिन में क्या हो गए, मस्त पड़े हुए हैं ना ये मैरीगोल्ड का, बहुत सही लग रहा है देखो। एंड जो ये प्लांट्स देख रहे हो आप बड़े बड़े, ये सब दालिया का प्लांट्स है, ये बहुत बड़े फ्लावर्स होते हैं, तो अच्छे से ग्रो तो कर रहा है, एक बार हो जाए खिलेगा तो फिर मैं आपको दिखाऊंगा फिर। यहाँ पे हमारा पॉन्ड्स है, ये देख रहे हो इधर और इधर। अगर मैं आगे जाऊँ तो ये देखो, ये है एक बहुत ही बड़ा सा कद्दू का, अच्छा ये तो I think इसका नाम मैं भूल गया हूँ, ये तो कुछ तो था यार, एकदम याद नहीं आ रहा है। देखिए ये भी है यहाँ पे। एंड नीचे देखो कितने सारे कद्दू है, हम यहीं से लेकर खाते हैं। बाज़ार का कद्दू तो यार क्या बताऊँ, उसमें तो पता नहीं क्या क्या मिक्स रहता है ना। और आजकल तो यार बहुत ज़्यादा, यहाँ पे देखो बहुत सारे बहुत सारे, ये सब पापा ने प्लास्टिक वगैरह देकर बचाने के लिए इनको रखा हुआ है।
और ये कद्दू का टेस्ट ना अल्टीमेट होता है सही में। कहाँ आ गया घूमते घूमते। और इसके पीछे ना पूरा केले का पेड़ है, ठीक है, केले बहुत होते हैं। उधर और भी थे, मैंने दिखाया नहीं। एंड इधर भी केले का है, यहाँ पे नींबू का भी पेड़ है। ये देखो नींबू का काफ़ी सारा है यहाँ पे, यहाँ पे एक है, पीछे है, ये सब नींबू है। यहाँ पे नारियल, नींबू, बहुत कुछ है यार। ये सब मुझे इतना नहीं पता जो भी है। ये पूरा आप देख रहे हो इस एरिया पे पूरा फ्रूट्स फल वगैरह है, अच्छे अच्छे फल भी है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो सुपारी, ये बीटल नट्स कितने सारे हैं देखो, ये देखो कितना ऊंचा है। इसके पीछे भी काफ़ी सारी चीज़ें थी, हाँ वो भी मैं आपको बाद में दिखा दूंगा जब मतलब वो क्लीन वगैरह हो जाएगा ना, वो घर वगैरह बन जाएगा फिर दिखा सकता हूँ। उसके पीछे भी काफ़ी सारे प्लांट्स हैं, काफ़ी सारे फ्रूट्स के प्लांट्स भी है। आपने देखा इसके बाद यहाँ पे एक खेती चल रही है, ये देखो ये है सरसों का। एंड यहाँ पे भी सरसों, मूली और क्या क्या है, बहुत कुछ है, आलू, देन गाजर, भिंडी। उसके बाद आई थिंक यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे आई थिंक मटर है, आई थिंक ये मटर का है पूरा। देखो ये सब हो रहा है अभी। देन यहाँ पे भी है ये वाला, तो आई थिंक इसको कुछ बोलते थे ना, ये भी नाम मुझे याद नहीं आ रहा है। तो एस एम एस में डांग बूटी बोलते हैं जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। इवन बंगाली में भी डांग बूटी बोलते हैं, और बाकी मैं भूल गया उसका इंग्लिश वाला नेम एंड इवन हिंदी वाला नेम नहीं पता, मुझे याद नहीं आ रहा है। और यहाँ पे भी मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे खेती है ये सब। अगर आप एक दो महीने के बाद देखोगे, मैं दिखाने वाला हूँ, तब आप समझोगे कि यहाँ पे क्या खेती हुई है। ये बैगन है सब, और ये मैं हूँ। का फूल आ रहा है, नींबू लगा है क्या? का पेड़ देखो कहाँ अंदर है। का पेड़ है एक बहुत अच्छा आम का पेड़ है, छोटे में ही लगता है ये। अब हाँ अंदर गुआवा का पेड़ है वो। आई थिंक ये जैक फ्रूट है, कटहल जिसको बोलते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है ये जैक फ्रूट ही है। कि आप लोग के लिए मैं अंदर अंदर जा रहा हूँ। एंड इधर क्या है, इस कॉर्नर पे भी बहुत कुछ है यार। मैंने बोला ना केले के यहाँ पे पेड़ बहुत, हम लोगों ने केले बहुत खाए अपने घर के यहाँ का। निकलते हैं। अपने बैकयार्ड में कहीं कहीं सनफ्लावर भी लगा के रखा है, ये एक और है। यहाँ पे भी एक और सनफ्लावर का प्लांट है, देखो कितना बड़ा हो गया है। तो दोस्तों एक्लिमेट हो गया है, बच्चे भी आ गए देखने के लिए। सामने मत रहना इसका, तेरे को निकल जाएगा ये। इसके सामान तो बड़ा होता ही है ये। तो इसको अभी हम लोग रिलीज करने वाले हैं। तो छोड़ो दादा दादा। ओके तो गाइस aligator gar को फाइनली हम लोग रिलीज करने वाले हैं। चल भाई, सब लोग एक्साइटेड है, बहुत लोग आ गए।
एक बार ये देखा
यस यस यस, मैं दिखा रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, आराम से दिखाऊंगा। ये फिश लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है कि तीन फीट तक जाता है, काफ़ी बड़ा होने वाला है ये। और यहाँ पे ऑस्कर्स वगैरह भी है, देखो कितना प्यारा लग रहा है। और ये टॉप में ही फ्लोट करता है। रिलीज कर दूँ? वैसे टॉप में ही रहेगा, छोड़ देता हूँ। हाँ?
नहीं।
अच्छा क्या नहीं, जा भाई नए घर पे जा। गया। थोड़ी देर के बाद ये देखना ऊपर आ जाएगा। थोड़ा ही टाइम हुआ है और हमारा aligator gar ऊपर फ्लोट कर रहा है।
बस इसको कोई डिस्टर्ब ना करे, कल तक ये सही सलामत रहे। तो हम लोगों ने छोड़ दिया है हमारे aligator gar को यहाँ पे, और कल आके देखेंगे तो होपफुली सब कुछ सही सलामत रहेगा। एंड then कल यहाँ पे हम लोग इस नेट को लगा देंगे और जो एरवाना है उसको देखते हैं कि कब छोड़ना है। तो पता नहीं एरवाना कब छोड़ूंगा, तो एरवाना को भी छोड़ना है गाइस। तो आज का ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और हमारा aligator gar आपने देखा है, कुछ भी कमेंट रहेगा तो प्लीज़ बताना कि यहाँ पे छोड़ना सही हुआ है कि नहीं। बट बहुत सारा रिसर्च करने के बाद मैंने यहाँ पे aligator gar को छोड़ा है इन सब फिश के साथ, पर आप लोग ज़रूर कमेंट करना कि ये सही है या नहीं, और ऊपर से एरवाना का क्या करना है वो भी कमेंट करना। तो चलिए बाय, टेक केयर, कुछ नए वीडियो लेकर जल्दी वापस आता हूँ, बाय।